हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है Online Study Series पर। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम कक्षा 10 के हिंदी का अध्ययन करेंगे, जो कि 2024 बोर्ड परीक्षा की दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इस वीडियो में हम आप सभी को 50 महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों का अध्ययन कराएंगे, जो कि बोर्ड परीक्षा 2024 में 22 फरवरी को पेपर में शत प्रतिशत आएंगे। यदि आप इन 50 प्रश्नों को अच्छे तरीके से अध्ययन कर लेते हैं तो बोर्ड परीक्षा में आपको 20 में से 20 लाने से कोई नहीं रोक सकता है। तो बिना देर किए हम एक एक प्रश्नों को अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे, ताकि हम भी टॉपर की तरह पंचानवे प्रतिशत नंबर ला सके। तो चलिए एक एक प्रश्नों को अच्छे तरीके से पढ़ते हैं। आपका प्रश्न है, राय कृष्णदास निम्न में से कौन थे? राय कृष्णदास निम्न में से कौन थे? निबंधकार, आलोचक, गद्य गीतकार या कवि? तो राय कृष्णदास क्या थे? तो गद्य गीतकार थे, यानी कि ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा। आपका अगला प्रश्न है, राज्यश्री के रचनाकार का नाम है गुलाब राय, जयशंकर प्रसाद, जयप्रकाश भारती, इनमें से कोई नहीं। तो राज्यश्री के रचनाकार का नाम क्या है? तो जयशंकर प्रसाद है, ऑप्शन ख सही हो जाएगा। चलिए आपका अगला प्रश्न है कि महादेवी वर्मा द्वारा रचित निबंध है। महादेवी वर्मा द्वारा रचित निबंध है। ऑप्शन क है रेती का फूल, ऑप्शन ख है हंस, ऑप्शन ग है कादम्बिनी और ऑप्शन घ है क्षणदा। तो महादेवी वर्मा द्वारा रचित निबंध कौन सा है? तो निबंध है क्षणदा, ऑप्शन घ बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आपका अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से शुक्ल युग का नाटककार है हरिकृष्ण प्रेमी, लक्ष्मी नारायण मिश्र, विष्णु प्रभाकर या धर्मवीर भारती। तो शुक्ल युग के नाटककार कौन है? तो हरिकृष्ण प्रेमी जी है, ऑप्शन का बिल्कुल ही सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला प्रश्न है कि रागी शब्द का तद्भव रूप है। रागी शब्द का तद्भव रूप बताना है। ऑप्शन क है बादी, ऑप्शन ख है दासी, ऑप्शन ग है रानी और ऑप्शन घ है रागिनी। तो रागी शब्द का तद्भव रूप क्या होता है? तो राग, रानी होता है, ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा। आपका अगला प्रश्न है कि श्री हरिप्रिया रमा किसके पर्यायवाची है? श्री, हरिप्रिया, रमा किसके पर्यायवाची है? तो ऑप्शन है यमुना का, ऑप्शन ख है सरस्वती का, ऑप्शन ग है राधा जी का या ऑप्शन घ है लक्ष्मी का। तो देखिए श्री, हरिप्रिया और रमा किसका पर्यायवाची है? तो लक्ष्मी का है। तो ऑप्शन घ बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला प्रश्न है कि रसिक प्रिया के रचनाकार है। रसिक प्रिया के रचनाकार कौन है? ऑप्शन का है आचार्य केशवदास, ऑप्शन ख है आचार्य हजारी प्रसाद, ऑप्शन ग है आचार्य देव और ऑप्शन घ है भिखारी दास। तो रसिक प्रिया के रचनाकार कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आचार्य केशवदास। अब आपका अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से मुक्तक मुक्तक काव्य के कवि हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, कबीरदास, जगनिक या बिहारी। तो मुक्तक काव्य के कवि कौन है? तो बिहारी जी है। तो इसका राइट आंसर घ बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आपका अगला क्वेश्चन है कि ललित ललाम के रचयिता है पद्माकर, मतीराम, भूषण या बिहारी। तो ललित ललित ललाम के रचयिता कौन है? तो मतीराम है। ऑप्शन ख बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रगतिवादी युग की दो विशेषताएं कौन सी है? सौंदर्य भावना, करुणा की भावना, नैराश्य की भावना, मानवतावादी प्रवृत्ति एवं क्रांति। तो देखिए प्रगतिवादी युग की दो विशेषताएं कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मानवतावादी प्रवृत्ति एवं क्रांति। राइट आंसर डी सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि प्रगतिवादी युग की कालावधि है 1850 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक, उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी तक, उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी से उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी तक या उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी से उन्नीस सौ साठ ईस्वी तक। तो प्रगतिवादी युग की कालावधि कब से कब है? तो उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी से उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी तक, यानी ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आपका अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से छायावाद युग का कवि है सुमित्रा नंदन पंत, नरेंद्र शर्मा, दादू दयाल या कुतबन। तो निम्न में से छायावादी युग का कवि कौन है? तो सुमित्रा नंदन पंत जी हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो क हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि पुहुप शब्द का तत्सम रूप क्या है? पुत्र, पुष्प, भक्त या वात। तो पुहुप शब्द का तत्सम रूप क्या होता है? तो पुष्प होता है, यानी कि राइट आंसर ख हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है स्कंद शब्द का तद्भव रूप होगा टखना, घुटना, कंधा या कमर। तो स्कंद शब्द का तद्भव रूप क्या होता है? तो कंधा होता है। ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आपका अगला क्वेश्चन है कि धनुष शब्द का पर्यायवाची शब्द है। धनुष शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या है? ऑप्शन है अस्मि, कुलिश, कोदंड या पवि। तो धनुष शब्द का पर्यायवाची क्या होता है? कोदंड होता है। ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आपका अगला क्वेश्चन है कि गुलाब राय द्वारा रचित आत्मकथा कौन सी है? गुलाब राय द्वारा रचित आत्मकथा कौन सी है? मेरी असफलताएं, मन की बातें, नई पौध या मेरा जीवन प्रवाह। तो गुलाब राय द्वारा रचित आत्मकथा कौन सी हो जाएगी? मेरी असफलताएं। मेरी असफलताएं ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आपका अगला प्रश्न है, राज्यश्री के रचनाकार है गुलाब राय, जयशंकर प्रसाद, जयप्रकाश भारती, इनमें से कोई नहीं। तो राज्यश्री के रचनाकार कौन हो जाएंगे? जयशंकर प्रसाद। ऑप्शन ख बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आपका अगला प्रश्न है कि मेरा परिवार रेखाचित्र किसकी कृति है? प्रेमचंद की, लल्लूलाल की, रामकुमार शर्मा की या महादेवी वर्मा की। तो मेरा परिवार रेखाचित्र किसकी कृति है? तो महादेवी वर्मा की है। ऑप्शन घ बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि हिंदी गद्य का वास्तविक काल कब से आरंभ हुआ? 1850 ईस्वी से, 1900 ईस्वी से, 1938 ईस्वी से या 1919 ईस्वी से। तो हिंदी गद्य का वास्तविक काल कब से आरंभ हुआ? तो 1850 ईस्वी से। ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला प्रश्न है कि पंडित प्रताप नारायण मिश्र लेखक हैं द्विवेदी युग के, भारतेंदु युग के, शुक्ल युग के या शुक्लोत्तर युग के। तो पंडित प्रताप नारायण मिश्र किस युग के लेखक हैं? तो भारतेंदु युग के लेखक हैं। ऑप्शन ख बिल्कुल सही हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन है कि शुक्ल युग के सशक्त आलोचक एवं निबंधकार का नाम है राधाचरण गोस्वामी, प्रताप नारायण मिश्र, रामचंद्र शुक्ल या राधा कृष्ण दास। तो शुक्ल युग के सशक्त आलोचक एवं निबंधकार का नाम क्या है? तो रामचंद्र शुक्ल जी हैं। ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि शुक्ल युग के प्रमुख इतिहासकार हैं बाबू गुलाब राय, डॉक्टर नागेंद्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी या इनमें से कोई नहीं। तो शुक्ल युग के प्रमुख इतिहासकार कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाबू गुलाब राय, यानी कि ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला प्रश्न है कि रसखान किस काल की किस शाखा के कवि है? आपको बताना है कि रसखान जी का कौन सी काल था और किस शाखा के कवि थे।
रीति काल की कृष्ण भक्ति सखा, भक्ति काल की निर्गुण भक्ति सखा, भक्ति काल की सगुण भक्ति सखा या इनमें से कोई नहीं। तो रसखान दास जी किस काल किस शाखा के कवि थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि भक्ति काल की सगुण भक्ति शाखा के कवि थे। ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला प्रश्न है कि निम्न में से रीति काल की कालावधि है सात सौ तिरालीस ईस्वी से तेरह सौ तिरालीस ईस्वी तक, तेरह सौ तिरालीस ईस्वी से सोलह सौ तिरालीस ईस्वी तक, अठारह सौ तिरालीस ईस्वी से आज तक या सोलह सौ तिरालीस ईस्वी से अठारह सौ तिरालीस ईस्वी तक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रीति काल की कालावधि कब से कब तक है? तो सोलह सौ तिरालीस ईस्वी से अठारह सौ तिरालीस ईस्वी तक, यानी ऑप्शन घ बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि सप्तर्षि का समास विग्रह है, ऋषियों का समाहार, सात ऋषियों का समूह, सप्ते प्लस ऋषि या सप्त सिंधुओं का समूह। तो सप्तर्षि शब्द का समास विग्रह क्या हो जाता है? तो सात ऋषियों का समूह होता है। ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। आपका अगला प्रश्न है कि सुख दुख में समास है, सुख और दुख में कौन सा समास है? द्विगु समास, अव्ययी भाव समास, कर्मधारय समास या द्वंद्व समास। तो सुख दुख में कौन सा समास हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। ऑप्शन घ बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आपका अगला प्रश्न है काज शब्द का तत्सम रूप है कर्म, छिद्र, कार्य या श्रम। तो काज शब्द का तत्सम रूप कौन सा हो जाएगा? तो कार्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कार्य हो जाएगा। ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आपका अगला प्रश्न है कि तालाब शब्द का तत्सम रूप तत्सम शब्द होगा तड़ाग, समुद्र, झील या महासागर। तो तालाब शब्द का तत्सम रूप कौन सा होता है? तो तड़ाग होता है। ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला प्रश्न है विनायक बालभद्र किस शब्द के पर्यायवाची हैं? विनायक और बालभद्र किस शब्द के पर्यायवाची है? ऑप्शन क है देवता, ऑप्शन ख है गणेश, ऑप्शन ग है इंद्र या शिव। तो देखिए बाल बालभद्र और विनायक किसके पर्यायवाची हैं? तो गणेश जी के पर्यायवाची हैं। ऑप्शन ख बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि अश्व शब्द के पर्यायवाची है पिंक, प्रभृत, विहंग, द्विज, तुरंग, है, मरकट और कपि। तो देखिए अश्व शब्द अश्व घोड़ा का पर्यायवाची है, तो अश्व शब्द का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो तुरंग और है। ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा।
चलिए अब आपका अगला प्रश्न है कि परि उपसर्ग लगा करके सही शब्द बनेगा। आपको ध्यान से बताना है, परिपूर्ण, परामर्श, पुरुषोत्तम या परीक्षण। तो उपसर्ग पहले समझिए, उपसर्ग क्या होता है? तो उपसर्ग जो है शब्दांश होते हैं जो किसी भी मूल शब्द के आगे लग करके उसका अर्थ ही बदल देते हैं। चलिए परि उपसर्ग किसमें लगा है? तब परिपूर्ण में लगा है, पूर्ण में परि लग करके परिपूर्ण बना है, तो ऑप्शन का बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए अनु उपसर्ग लगाकर सही शब्द बनेगा, अनुभाव, अनायचित, अनाचार या अंत्योदय। तो अनु उपसर्ग लगा करके कौन सा सही शब्द बनेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि अनुभाव। देखिए यहाँ भाव में अनु जुड़ा है, क्या जुड़ा है? अनु जुड़ा है, तो अनुभाव हो गया है। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि शताब्दी शब्द का समास विग्रह होता है। शताब्दी का मतलब ही होता है सौ। चलिए सौ वर्षों का समूह, सौ दिनों का समूह, सौ महीनों का समूह, इनमें से कोई नहीं। तो शताब्दी का समास विग्रह क्या हो जाएगा? सौ वर्षों का समूह। सौ वर्षों का समूह को हम लोग शताब्दी भी कहते हैं। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि अच्छ शब्द का तद्भव शब्द क्या होगा? आंख, कान, भव या दांत। तो अच्छ शब्द का तद्भव शब्द क्या होगा? तो वो आंख होगा। ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आपका अगला क्वेश्चन है कि बादल शब्द का पर्यायवाची है पिलांक सस्य, टणित चपला, अम्बुद पयोद, वृष्टि बछावर। तो देखिए बादल शब्द का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो अम्बुद और पयोद होता है। ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि लोकायतन के रचनाकार है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत या महादेवी वर्मा। तो देखिए लोकायतन के रचनाकार कौन से हो जाएंगे? तो सुमित्रा नंदन पंत हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन है कि गबन की विद्या है नाटक, एकाकी, कहानी या उपन्यास। तो गबन क्या है? तो गबन एक उपन्यास है, यानी गबन की विद्या जो है, विधा जो है वो उपन्यास है। ऑप्शन घ बिल्कुल सही हो जाएगा। आपका अगला प्रश्न है कि गद्य को कवियों की डाट डाट कहा गया है, भंगिमा, कसौटी, ताल या रेखा। तो गद्य को कवियों की कसौटी कहा गया है। क्या कहा गया है? कसौटी कहा गया है। ऑप्शन ख बिल्कुल यहाँ सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि रस मीमांसा के लेखक है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, गुलाब राय, भगवत शरण उपाध्याय या जयप्रकाश भारती। तो रस मीमांसा के लेखक कौन है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है। ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि सेवा सदन उपन्यास के लेखक है जैनेन्द्र, यशपाल, प्रेमचंद या जयशंकर प्रसाद। तो सेवा सदन उपन्यास के लेखक कौन से हैं? तो प्रेमचंद जी है। ऑप्शन ग बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आपका अगला क्वेश्चन है कि चिंतामणि के रचयिता है डॉक्टर रामकुमार वर्मा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद, प्रेमचंद। तो चिंतामणि के रचयिता कौन है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी है। इसका राइट आंसर ख हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि हंस पत्रिका के संपादक है मुंशी प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, निराला या महादेवी वर्मा। तो हंस पत्रिका के संपादक कौन है? तो मुंशी प्रेमचंद जी है। ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। अब चलिए आपका अगला क्वेश्चन है कि हरिमुख मनहु मयंक पंक्ति में अलंकार है। तो देखिए जहां कहीं भी हम मैं बताया हूं कि मनहु, जनहु, मनो और जनो शब्द जहां कहीं भी दिख जाए तो वहां आपको कुछ सोचना नहीं है, क्या लगा देना है? तो उत्प्रेक्षा अलंकार। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। चलिए आपका अगला क्वेश्चन है कि चरण कमल बंदो हरिराई उपयुक्त पंक्ति में अलंकार है। उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा या यमक। तो देखिए चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार होता है? तो रूपक अलंकार होता है। इसमें जो चरण की कल्पना जो है कमल से की गई है या तुलना कमल से की गई है। चलिए मैं विद्यार्थी हूँ अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद क्या है? मैं विद्यार्थी हूँ अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद क्या है? संकेतवाचक, आज्ञावाचक, इच्छावाचक या विधानवाचक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विधानवाचक। क्या हो जाएगा? विधानवाचक। ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला प्रश्न है कि गोदान किस युग का उपन्यास है? शुक्ल युग का, शुक्लोत्तर युग का, द्विवेदी युग का या आधुनिक युग का? तो गोदान किस युग का उपन्यास है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शुक्ल युग का, यानी कि ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। आपका अगला क्वेश्चन है कि ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक हैं हरिकृष्ण प्रेमी, जयशंकर प्रसाद, विष्णु प्रभाकर, मोहन राकेश। तो ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद जी हैं। ऑप्शन का बिल्कुल सही हो जाएगा। अब आपका अगला प्रश्न है कि शुक्ल युग की कालावधि है 1850 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक, 1900 ईस्वी से 1920 ईस्वी तक, 1919 से 1938 ईस्वी तक, 1938 से 1947 ईस्वी तक। तो शुक्ल युग की कालावधि क्या है? तो ग हो जाएगा 1919 से 1938 ईस्वी तक। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
ग हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है कि मुंशी प्रेमचंद द्वारा संपादित पत्रिकाएं हैं मर्यादा और हंस, छाया और प्रभा, सुधा और हंस, सरस्वती। तो देखिए मुंशी प्रेमचंद द्वारा संपादित पत्रिकाएं कौन कौन से हैं? तो हंस और मर्यादा, मर्यादा और हंस दोनों हैं, तो इसका राइट आंसर का हो जाएगा। चलिए अब आपका अगला क्वेश्चन है और अंतिम क्वेश्चन है कि कृति कंकाल के लेखक हैं मैथिली शरण गुप्त, राम कुमार वर्मा, मुंशी प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद। तो कृति कंकाल के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद जी। क्या हो जाएगा? जयशंकर प्रसाद जी, ऑप्शन घ बिल्कुल सही हो जाएगा। तो स्टूडेंट इस तरह से 50 के 50, 50 के 50 हम लोग महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों का अध्ययन कर लिए। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।